आप सभी जानते ही हैं कि किसान भाजपा सरकार के तीन कृषि कानूनों का विरोध करने के लिए चर्चा में रहे हैं। कानून किसानों को लाभ पहुंचाने के इरादे से थे, लेकिन किसान कानूनों को निरस्त करने की मांग कर रहे थे। 22 नवंबर से अब तक कई बैठकें हुई, विरोध प्रदर्शन हुए और लोग गुस्से में थे। Rajasthan, Haryana, Uttar Pradesh और भारत के अन्य हिस्सों के किसान परेशान हुए और किसान नेताओं ने विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लिया। आप सभी जानते ही हैं कि सर्दियों में प्रदर्शनकारियों पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, कुछ किसानों ने आत्महत्या की और कई घटनाएं हुई। इन सब के बावजूद केंद्र सरकार को दया नहीं आई और वह कानून पर कायम रहे। वे संशोधन करने के लिए सहमत थे, लेकिन अधिनियमों को निरस्त करने से इनकार कर दिया। किसान ने संशोधनों से इनकार कर दिया और कानूनों को रद्द करने की मांग की। सरकार अपने रुख पर अडिग थी। वह बहस पिछले कुछ समय से चल रही थी। 2022 में आने वाले चुनावों के कारण भाजपा कृषि कानूनों के साथ आगे बढ़कर किसानों को नाराज करने का जोखिम नहीं उठा सकती थी। इससे उन्हें चुनाव हारना पड़ सकता है। इसको लेकर पार्टी काफी भयभीत थी। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक आश्चर्यजनक घोषणा करते हुए कहा, सरकार ने कानून बनाए क्योंकि हमें लगा कि किसानों को बहुत फायदा होगा, लेकिन लगातार हो रहे विरोध के कारण हमने कानूनों को वापस लेने का फैसला किया है। मैं देश को बताना चाहता हूं कि हम कानून वापस ले रहे हैं क्योंकि मैं शांति चाहता हूं। संसद के शीतकालीन सत्र में हम तीनों कानूनों को निरस्त करने की प्रक्रिया को पूरा कर देंगे। किसान बहुत खुश हुए, लेकिन एक किसान नेता ने कहा कि वे तब तक धरना नहीं रोकेंगे जब तक संसद में आधिकारिक तौर पर तीनों कानूनों को वापस नहीं लिया जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि किसानों को लगता है कि यह अचानक फैसला आने वाले चुनावों की वजह से है। इस समय Punjab में कांग्रेस की सरकार है। यदि कानूनों को निरस्त नहीं किया गया तो भाजपा चुनाव हार सकती है और कांग्रेस सत्ता में बनी रहेगी। यही कारण है कि किसान वोट बैंक को आकर्षित करने के लिए कानूनों को निरस्त कर दिया गया है। इसलिए किसान आधिकारिक निर्णय आने तक इंतजार करना चाहते हैं।